Hey, hi everyone, this is me Deepak Kumar Singh. So, uh, dear aspirants, अभी आपने हाल ही में न्यूज़ देखा होगा कि जो you NEET PG के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए जो कट ऑफ है Health Ministry के एक नोटिस के बाद में उसे रिड्यूस करके zero कर दिया गया है हाल ही में। जी हाँ, और यही कहीं ना कहीं एक कंट्रोवर्सी, एक डिस्कशन का पार्ट भी बन रखा है लोगों के बीच में। लेकिन हमने देखा है कि UPSC में जो क्वेश्चन अभी पूछे जा रहे हैं वो आसपास जो करंट हमारी सोसाइटी में जो चीज़ें हो रही हैं उन्हीं को लेकर कहीं ना कहीं क्वेश्चंस बना के पूछे जा रहे हैं। तो इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है हमें ये जानना कि ये जो रिड्यूस हुआ है कट ऑफ, इसको लेकर कुछ लोग इसके अपोज में भी बोल रहे हैं, कुछ लोग इसको सपोर्ट कर रहे हैं। इन बिटवीन हमारे सामने एथिकल कंसर्न क्या हो सकते हैं, आखिर हम एथिकल एस्पेक्ट में अगर देखें तो इसके प्रोज एंड कॉन्स क्या हो सकते हैं। तो आइए हम इस वीडियो में इसी के ऊपर चर्चा करेंगे। आगे चलते हैं तो देखेंगे बच्चों, एक्चुअल में हुआ ये कि मैं आपको स्टार्टिंग से बता दूं कि NEET-PG के जो कॉलेज होते हैं उनमें जो बच्चे NEET-PG के कट ऑफ को कहीं ना कहीं क्लियर करते हैं वो वहां पे काउंसलिंग के लिए अप्लाई करते हैं। लेकिन पिछले कई सालों से कट ऑफ बहुत ज़्यादा रहने के कारण बहुत सी सीटें वैकेंट हो जाती थी। लेकिन अभी हाल ही में जो आ, हमारे यहाँ से Health Ministry है उसने नोटिस इशू किया और कट ऑफ को उठाकर कम करके zero कर दिया। जी हाँ, zero कर दिया। अब जब कट ऑफ zero हो गया तो यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि आखिर सरकार ने ऐसा डिसीजन क्यों लिया। उसके पीछे हमें दो चीजें देखने को मिलती हैं। पहला, to fill up the vacant seat. बहुत से पब्लिक और प्राइवेट ऐसे कॉलेज, गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज हैं जिन कॉलेज में सीट जो थी काफी वैकेंट रह जाती थी, कट ऑफ ज्यादा होने के कारण बहुत से लोग इसके लिए अप्लाई नहीं कर पाते थे। और दूसरा कंसर्न हमारे सामने ये आता है कि आप देख रहे हैं कि इंडिया में हेल्थ जो है ये कहीं ना कहीं बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है डेवलपमेंट का, और लगातार भारत में जो पॉपुलेशन प्रेशर है वो बढ़ता जा रहा है, लेकिन साथ में डॉक्टरों की संख्या कहीं ना कहीं उस रिलेशन में अगर आप देखेंगे तो कम होती चली जा रही है। तो यहाँ पे मुद्दा ये भी आता है कि prevent the national loss and allow more doctors to obtain the PG degree and specialization, ताकि उनकी संख्या भी बढ़ सके और हेल्थ जो एक इंडिकेटर है डेवलपमेंट का, हेल्थ सेक्टर जो है उस पर फोकस किया जा सके। लेकिन फिर भी इन सभी चीजों के बाद भी जब ये स्टेप गवर्नमेंट के द्वारा लिया गया तो बहुत से लोगों ने कहीं ना कहीं इसके अपोज में बहुत सारी बातें की हैं, अपने आप को एक्सप्रेस किया है। आखिर आइए देखते हैं कि लोगों का आखिर कहना क्या है। सबसे पहले एक न्यूज हमारे सामने आती है कि kill merit and reduces educational standard. मतलब अगर कोई कट ऑफ को zero कर दिया जाता है तो वहां पे जो मेरिट है, अब तो मेरिट के बेस पे सिलेक्शन होने की बात ही खत्म हो गई। इवन जो एजुकेशन का स्टैंडर्ड है वो रिड्यूस हो गया, कुछ लोगों का ये मानना है। कुछ लोग कहते हैं कि अब अगर zero हो गया कट ऑफ तो बहुत सारे बच्चे जो हैं अप्लाई करेंगे और अब जो प्राइवेट कॉलेज हैं, ठीक है, वो हाई फीस स्ट्रक्चर रखेंगे और कहीं ना कहीं यहां से करप्शन जो होगा वो प्रमोट होगा। तो एक एथिकल कंसर्न हमारा करप्शन को लेकर भी है। एक और चीज यहाँ पे आ जाती है थर्ड, कि कुछ लोगों का मानना यह है कि जो मेडिकल एजुकेशन, जो standard of medical education health care system है, उसके लिए एक मॉकरी है, एक जोक बना दिया लोगों ने, कुछ ऐसा कहना है। और कुछ लोगों का यह भी यहाँ पे मानना हो जाता है कि it like इस कंडीशन में जो अभी प्रेजेंट सिनेरियो हमारे यहाँ पे चल रहा है, इन सिनेरियो में जो स्पेशलाइज्ड डॉक्टर और टीचिंग फैकल्टी है उनकी भी शॉर्टेज है। मतलब केवल सीट की शॉर्टेज नहीं है, इन कॉलेज में स्पेशलाइज्ड और जो टीचिंग फैकल्टी है, ठीक है, इवन जो स्पेशलाइज्ड जो डॉक्टर्स हैं, जो सच में जिनकी नीड होती है एजुकेशन के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि एक टीचर जो है, एक फैकल्टी जो आपकी है, वो कहीं ना कहीं स्पेशलाइज्ड हो, वो कहीं ना कहीं स्किल्ड हो, क्लियर है, नॉलेजेबल हो, तो उनकी शॉर्टेज है। अब इन शॉर्टेज में एक सीट तो भर जाएँगी, लेकिन उनके शॉर्टेज के कारण एक जो कहते हैं कि हेल्दी जो एजुकेशन एनवायरनमेंट है या लोगों के बीच में एक जो डेवलप होता जो नॉलेज, वो कहीं ना कहीं यहाँ पे इरोड होते हुए, कहीं ना कहीं खत्म होते हुए दिख रहा है। तो इन तरह की चीजों को लेकर बहुत सारे कंसर्न हमारे यहाँ पे देखने को मिले हैं। तो आइए आगे चलते हैं कि अब हमारे लिए डिस्कशन का मुद्दा क्या है। तो जब हम एथिक्स के सब्जेक्ट के नजरिए से ये टॉपिक देखते हैं तो हमें यहाँ पे डिस्कस करना होता है इसके प्रोज एंड कॉन्स। जी हाँ, हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि आखिर ये जो गवर्नमेंट का डिसीजन है इसके प्रोज क्या हो सकते हैं, कॉन्स क्या हो सकते हैं, इस बेसिस पे आप एक कंक्लूजन भी अपना बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूँगा प्रोज पे। प्रोज पे बात करने जाता हूं मैं तो यहाँ पे सबसे पहली चीज आती है रिडक्शन इन ब्रेन ड्रेन। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही कहा, बहुत सी ऐसी रिपोर्ट्स हैं जिनके द्वारा हमें ये डेटा मिलते रहे हैं कि इंडिया में एमबीबीएस करने के बाद में, ठीक है, जो लोग हैं वो बाहर की ओर चले जाते हैं, वहाँ से जाके पीजी करते हैं, ठीक है, इवन ग्रेजुएट होने के बाद में बाहर से जाके पीजी करते हैं, और जब बाहर पीजी जाकर करते हैं वहाँ पे, तो वहाँ पे ही वह अपने सर्विस को प्रोवाइड करना शुरू कर देते हैं और एक हिसाब से भारत से ब्रेन ड्रेन होता है। तो यहाँ पे आखिर वो बाहर क्यों जाते हैं, इसके पीछे इशू क्या है? इशू यही है कि कट ऑफ क्लियर नहीं कर पाते हैं, उसकी वजह से उनको बाहर जाना पड़ता है और फिर बाद में ब्रेन ड्रेन भी इंडिया से हो रहा है। इवन ओईसीडी कंट्रीज में बहुत बड़ी संख्या में भारत से लोग पीजी के लिए जाते हैं, फिर वहीं पे सर्व करने लगते हैं। ये एक क्वेश्चन मार्क उठाता है, ठीक है। तो यहाँ पे यही कह, कहा जा रहा है कि जो वैकेंट सीट है वो रहेंगी, लोग यहीं पे डिग्री लेंगे, यहीं पे अपनी पीजी को कंप्लीट करेंगे और यहीं पे सर्व करेंगे, तो कहीं ना कहीं डॉक्टरों की संख्या भी जो होगी बढ़ेगी, ब्रेन ड्रेन को रोका जा सकता है। तो एक एथिकल कंसर्न तो ये है। एंड द सेकेंड एथिकल जो एक जो हमारा प्रोज है यहाँ पे वो ये है कि it will increase the access to higher education. एक हिसाब से अगर आप देखेंगे तो यहाँ से जो अपॉर्चुनिटीज होंगी वो ओपन अप होंगी। बहुत से लोग जो कि कट ऑफ नहीं क्लियर कर पाए थे वो अब हायर एजुकेशन को एक्सेस कर सकते हैं। एक प्रोज हमें यहाँ पे देखने को ये भी मिलता है। और आगे अगर बात करें तो कहीं ना कहीं it minimising the exam stress, क्योंकि जो बच्चा ग्रेजुएट कर रहा है, ठीक है, जो ग्रेजुएट के बाद भी उसके ऊपर एक प्रेशर तो ये भी है और साथ में पीजी के लिए भी उसको कट ऑफ क्लियर करना है, उसके लिए भी अलग से उसके ऊपर बहुत ज्यादा स्ट्रेस होता है। इवन रिसेंट में बहुत सारी जगह पे केसेस देखने को मिले, तमिलनाडु बेस्ड एस्पिरेंट जो है उन्होंने भी सुसाइड कहीं ना कहीं कमिट किया, और भी दूसरी चीजें यहाँ पे केसेस हमारे सामने देखने को मिलते हैं। तो ये कहीं ना कहीं इस बात का एग्जाम्पल है कि अगर गवर्नमेंट का ये जो स्टेप लिया गया है ये स्टूडेंट्स के ऊपर एक एग्जाम स्ट्रेस को मिनिमाइज करेगा। मेरी एक बात आप ध्यान रखना, जो मैं आपको यहाँ पे कहना चाहता हूँ। यहाँ पे मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि अभी आप पूरा एक तरफा डिसीजन मत लेना, मैं आपको प्रोज एंड कॉन्स डिस्कस कर रहा हूँ। पहले हम प्रोज पे बात कर रहे हैं तो हम देख सकते हैं कि इससे किन किन चीजों पे एक सकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। साथ में एक चीज और देखने को मिलती है, the fostering growth and learning. Encourage student to focus on their educational journey and learning rather than achieving the specific score. मतलब यहाँ पे जो लोग हैं वो स्टूडेंट जो हैं, जो एस्पिरेंट्स हैं, जो medical aspirants हैं, जो तैयारी कर रहे हैं, अब वो अपने एजुकेशनल जर्नी पे फोकस करेंगे rather than achieving the like specific score, ठीक है, फॉर counselling, क्लियर है, to get the better college. अब वो अपनी एजुकेशन जर्नी पे फोकस कर सकते हैं। तो एक ये भी प्रोज हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। ये चार तरह के प्रोज आप यहाँ पे लिख सकते हो। फिर अगर मैं कॉन्स की बात करूँ कि कौन से कॉन्स हैं इनमें और कौन से एथिकल कंसर्न है, तो इसमें बहुत अच्छा पॉइंट हमारे सामने आता है। सबसे पहले फेयरनेस एंड मेरिट का। जी हाँ, लाइक जो कट ऑफ है वो लोअर कर दिया गया है। इससे ये हो सकता है कि जो इंडिविजुअल जो कट ऑफ नहीं क्लियर कर पाए थे उनके लिए कहीं ना कहीं फेयरनेस है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक बात आती है, मेरिट के ऊपर क्वेश्चन मार्क आता है कि जिन बच्चों ने दिन रात हार्डवर्क करके उस कट ऑफ को कहीं ना कहीं क्रॉस किया था, क्लियर है, और उसके लिए इतना दिन रात मन लगाकर मेहनत की थी, अब उन्हीं के साथ में लाइन में वो स्टूडेंट भी आपको मिलेंगे जो कि कट ऑफ क्लियर नहीं कर पाए थे, अब वो भी काउंसलिंग के लिए यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो ये चीज हमें शो करती है यहाँ पे कि कहीं ना कहीं फेयरनेस और मेरिट के बेसिस पे कि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं it will potentially disadvantaging candidate who have worked hard to achieve higher score through merit and preparation. जिन्होंने मेरिट और अपनी प्रिपरेशन से हाई स्कोर लेकर आए थे, कहीं ना कहीं उनके लिए डिसएडवांटेजिंग होगा। तो यहाँ पे ये एक कंसर्न हमें देखने को मिलता है फेयरनेस एंड मेरिट का। सेकेंड अगर मैं बात करूँ तो इक्विटी वर्सेस इक्वालिटी भी देखने को मिलती है। जी हाँ, यहाँ पे एक सबसे बड़ी बात यह है कि लोअर कट ऑफ जो है वो कहीं ना कहीं इक्विटी को प्रमोट करेगा। क्लियर, इक्विटी प्रमोट मतलब सभी को, ठीक है, जो वो एक्सेस मिल रहा है हायर एजुकेशन का, ठीक है। लेकिन यही कहीं ना कहीं बोला जाता है कि क्या ये जो इक्विटी है, ये जो हमारे यहाँ पे हमने ये जो इक्विटी यहाँ पे इस्टेब्लिश करनी चाहिए, तो लोग बोलते हैं क्या इस ये इसकी कॉस्ट इक्वालिटी है? मतलब जहाँ पे अगर हम इक्वालिटी की बात करेंगे तो जिस इक्वालिटी में सभी को एक समान नजरिए से सभी के लिए कट ऑफ था, सभी को हार्डवर्क करके कट ऑफ क्रॉक मतलब क्रैक मतलब कट ऑफ निकालने के बाद ही उन्हें एडमिशन लेना चाहिए था, ठीक है, उनको मतलब कॉलेज में एडमिशन मिलता। वहीं पे अब ये आ गया है कि भाई जिन लोगों ने कट ऑफ, ठीक है, नहीं भी क्लियर किया है, अब वो भी कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। तो यहाँ पे इक्विटी वर्सेस इक्वालिटी का जो है वो भी मुद्दा हमें देखने को मिलता है। आगे अगर हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे एक और मुद्दा हमारे सामने देखने को मिलता है, patient safety and public health का। जी हाँ, बोला जाता है कि जो भी कट ऑफ क्लियर नहीं कर पाए हैं, कहीं ना कहीं तो ये एक क्वेश्चन मार्क क्रिएट करता है कि वो ग्रेजुएट तो थे लेकिन कहीं ना कहीं पीजी के लिए जो स्पेसिफिक पेपर है उसमें उन्होंने वो मार्क्स भी ऑब्टेन नहीं किए थे, उतने मार्क्स भी वहाँ पे नहीं पाए थे जो कि नी-, जरूरी थी काउंसलिंग के लिए या उनके पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन आ जाता है कि जो, जो, जो कहीं ना कहीं क्वालिफाइड है वो तो जाकर अच्छा रोल प्ले करेंगे ही, वो कहीं ना कहीं जाकर सो-, अ, मतलब हेल्थ सेक्टर में एक अच्छा रोल प्ले करेंगे, क्लियर है। लेकिन जो यहाँ पे उस लेवल पे, अ, क्वालिफाई नहीं कर पाया था, ठीक है, तो वो कहीं ना कहीं वो जाकर जब लोगों के बीच में आएगा तो बोला जाता है कि admitting candidate with inadequate qualifying can jeopardise patient safety and public health. एक पूर्वाग्रह है एक हिसाब से, मेरे हिसाब से तो लगता है, ठीक है, कि एक क्वेश्चन मार्क आ जाता है कि भाई ये लोग भी आकर अगर यहाँ पर, ठीक है, अ, हमारे बीच में मतलब एक, एक हेल्थ सेक्टर में, पब्लिक हेल्थ में, अ, सर्व करेंगे तो एक हिसाब से लोगों को लगता है कि क्या ये बेटर होगा, ठीक है, क्या ये, और हमारे मन में अभी भी क्वेश्चन आता है क्या ये ethical principles of health care के अगेंस्ट नहीं है। तो एक यहाँ पे भी कौन सा आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। उसके बाद में अगर देखें तो एक और चीज आप ऐड कर सकते हैं, that is about the transparency and trust. Yes, बोला जाता है कि जो एडमिशन प्रोसेस है जीरो कट ऑफ पे, क्लियर है, ये अब बहुत ही लेस ट्रांसपेरेंट होंगे, क्लियर है, क्योंकि हर एक बच्चा जो है जो, अ, अ, मतलब एग्जाम दे रखा है, इवन अब तो ये भी क्वेश्चन मार्क, ये भी डिस्कशन हो रहा है कई लोगों के बीच में कि फिर एग्जाम का मतलब ही क्या रह गया, ठीक है, इसका मतलब आगे चल के ये भी हो गया किसी ने एग्जाम नहीं दिया वो भी क्या अपेयर कर सकता है। लेकिन यहाँ पे जीरो कट ऑफ जो है, जब वो कैंडिडेट अप्लाई करेगा तो यहाँ पे करप्शन के बढ़ने के चांसेस ज्यादा हो सकते हैं, क्लियर है, और कहीं ना कहीं ये लेस ट्रांसपेरेंट हो सकता है। इसकी वजह से जो पब्लिक ट्रस्ट है एजुकेशन सिस्टम में वो कहीं ना कहीं रिड्यूस होगा। Maybe in future people, uh, can, uh, ask the question about the fairness and integrity of the admission process. तो एडमिशन प्रोसेस को के प्रोसेस को फेयरनेस को लेकर, इंटीग्रिटी को लेकर भी कहीं ना कहीं एथिकल कंसर्न है, ये भी लोगों के मन में ये क्वेश्चन आ सकते हैं। तो अगर मैं समराइज करने की बात करूँ यहाँ पे, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सबसे पहले फेयरनेस एंड मेरिट, दूसरा equity versus equity versus equality, तीसरा patient and safety, uh, patient safety and public health, और फोर्थ आ जाता है ट्रांसपेरेंसी एंड ट्रस्ट। तो ये कुछ ऐसे कौन से हैं जिनको आप लिख सकते हो और बेटर होगा कि आप इसके ऊपर एक राइटिंग करें, ठीक है, ताकि आपके एक थॉट जो है वो डेवलप होंगे। ऐसे एथिकल, अ, क्वेश्चन या फिर ऐसी केस स्टडी भी आ सकती है उनको आगे इन फ्यूचर आपके एग्जाम में टैकल करने के लिए, ठीक है। लास्ट में मैं जाते जाते बस ये कुछ लाइन आपके सामने, अ, देकर जाता हूँ जो कहीं ना कहीं आपके एसे में भी हेल्प, हेल्प कर सकता है कि medicine means mercy, empathy, dare, integrity, care, ingenuity, nobility, ethicality. इन पॉइंट को भी आप यहाँ पे ले सकते हो। साथ में नीचे दो लाइन लिखी हुई है, medicine is not a profession, medicine is but a sacred calling.
An average doctor saves a body, a good doctor saves a being. Thank you so much for watching this video. Thank you.